हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने चैनल BASIC KNOWLEDGE में। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ मस्त है, स्वस्थ है, पढ़ाई बहुत ही जबरदस्त कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आज का वीडियो स्पेशल है क्लास ट्वेल्थ साइंस वालों के लिए। जी हाँ दोस्तों, जितने साइंस वाले विद्यार्थी आप लोग देख रहे हो सभी लोग ध्यान से देखिए और आपके जो भी कोई दोस्त जो क्लास ट्वेल्थ साइंस में पढ़ते हैं उनको जरूर शेयर कर दीजिएगा। देखिए इससे पहले वाला जो मैं आप लोग का सिलेबस का वीडियो अपलोड किया था उसमें आप लोग आर्ट्स वालों में पता चल गया कि कौन कौन सा सब्जेक्ट रिड्यूस हुआ है, कौन कौन सा सब्जेक्ट में क्या क्या रिड्यूस हुआ है। तो ऐसे में साइंस वाले कमेंट करने सर साइंस वालों का क्या होगा, साइंस वाले में भी जो आप लोगों का सिलेबस है बता दूं दोस्तों, जो सिलेबस है ठीक है, और जो आप लोग क्वेश्चन बैंक है दोनों में डिफरेंसेस है। यानी कि सिलेबस में बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स हैं, ठीक है, ऐसे चैप्टर्स नहीं है जो आप लोग क्वेश्चन बैंक में दिया हुआ है, ठीक है। तो आप लोग ध्यान सुनिए क्या करना है, क्या चीज़ पढ़ना है, कैसे आप लोग अच्छे एग्जाम में नंबर ला सकते हो, क्योंकि आप लोगों में अभी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन की स्थिति है कि सर हम लोग का क्वेश्चन बैंक में बहुत सारा चैप्टर दिया गया है, जबकि उन वो चैप्टर्स हम लोग का सिलेबस में जो विच्छेदित वीकली टेस्ट का जो सिलेबस जारी किया उसमें नहीं है। तो ऐसे में क्या पढ़े, तो देखिए इस वीडियो में आप लोगों को सारी जानकारी मिल जाएगी क्या आप लोगों को करना है और क्या चीज़ से पढ़ना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं क्या हम लोग पढ़। देखिए दोस्तों आप लोग क्लास ट्वेल्व मैथ का है, ठीक है। इसी प्रकार आप लोग का फिजिक्स का भी है, केमिस्ट्री का भी, हर एक का सिलेबस जारी किया गया है। और ध्यान से सुनिए, बोर्ड एग्जाम की तैयारी में जुट जाइए, क्योंकि टेंथ के बाद अगला पड़ाव ट्वेल्थ होता है, ठीक है। इलेवंथ का रिजल्ट कोई नहीं पूछता है, इलेवंथ में आप लोग जो भी किए चले सब सात खून माफ है। ट्वेल्थ में आप लोग क्या करोगे, बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ेगा आप लोगों का इन फ्यूचर पे, ठीक है। किस प्रकार आपका रिजल्ट होगा, ठीक है। कहीं अगर किसी कंपनी में जाओगे तो उसमें भी ट्वेल्थ का मार्क्स देखा जाएगा, ठीक। और हाँ, ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम तैयारी में लग जाइए दोस्तों। आप लोग बता दूं मैं ट्वेल्थ का मैथ का बिल्कुल आप लोग का क्लास ले रहा हूँ, फ्री लाइव क्लास, जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर ले रहा हूँ, तो आप लोग उसमें ज्वाइन हो सकते हो, एक रुपया भी उसमें नहीं लगेगा, ठीक है। कुछ हम लोग का क्लासेस होगा उसमें जो आप लोग का बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आप लोग बोर्ड एग्जाम से संबंधित, साथ ही साथ जो आप लोग सीए फाउंडेशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, उसके लिए बिल्कुल रामबाण साबित होगा, ठीक है। बिल्कुल मस्त मस्त क्वेश्चन बता के आप लोगों को बताया जाएगा, तैयारी कराया जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक है, वहाँ से जाके जल्दी से इनरोल कर लीजिए, क्योंकि ज़्यादा बच्चे वहाँ पर फिर नहीं ज्वाइन कर पाएंगे, ठीक है। लिमिटेड बच्चे ही ज्वाइन हो पाएंगे वहाँ पर। लिंक है, जल्दी से जाके पहले आप ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप लोग साइंस से हो तो, दूसरे कोई नहीं जाइएगा, आर्ट्स कॉमर्स वाले नहीं जाइएगा, कोई फायदा नहीं होगा। साइंस से अगर आप लोग हैं तो जाके ज्वाइन कर लीजिए। और डिस्क्रिप्शन में दोस्तों हमारा WhatsApp Channel का भी लिंक दे दूंगा, ठीक है। WhatsApp Channel में भी आप लोग जाके ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे मैं क्लासेस का लिंक शेयर कर दूँ, वहाँ से क्लास एक्सेस कर सकते हो। और डिस्क्रिप्शन में क्लास का भी लिंक दिया है अनअकैडमी का, वहाँ पे जाके ज्वाइन हो जाइए, एक रुपया भी नहीं लगेगा, बस आपको इनरोल करके करके रख दीजिए। कल हम लोग का शाम को पाँच बजे लाइव क्लास होगा, ठीक है, तो वहाँ जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं क्या, देखिए मैथ में आप लोग का बहुत सिलेबस है, उसी प्रकार फिजिक्स में देखिए क्या करना है। आप लोगों को मेन क्या मान के चलना है, आप लोगों का जो सिलेबस में दिया है, जो विच्छेदित पाठ्यक्रम है ना, उसमें जो दिया है, देखिए यहाँ पे इतने सारे चैप्टर आप लोगों को बता दूं मैथ में, एक मिनट, यहाँ पर भी बहुत सारे चैप्टर्स दिए गए हैं, ठीक है। ये सारे चैप्टर्स का नाम यहाँ दिया गया है। ऐसा हो सकता है कि सिलेबस में आप लोगों का मान लीजिए इसमें से कोई चैप्टर नहीं है, ठीक है, बट आप लोगों का क्वेश्चन बैंक में दिया गया। मैं सिर्फ मैथ का बात नहीं कर रहा हूँ, हो सकता है फिजिक्स केमिस्ट्री में भी जो आप लोग का सिलेबस में वो चीज़ नहीं है, बट क्वेश्चन बैंक में वो चीज़ दिया हुआ है, पर आप लोग समझ नहीं पा रहे हो। तो आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ जो आप लोगों का सिलेबस जारी किया गया, मैं सिलेबस पर वीडियो पहले ही बता बना चुका हूँ, ठीक है। और हमारे टेलीग्राम पर सिलेबस का आप लोग का वीडियो भी मिल जाएगा, सिलेबस का आप लोग वीडियो बोल रहा हूँ, सिलेबस का जो pdf वो भी मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हो, या फिर आप लोग सिलेबस कहोगे कमेंट में बोलना, मैं सेंड कर दूंगा, ठीक है। वो सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ो, जो भी सिलेबस में हो। क्वेश्चन बैंक में हो सकता है आप लोग कुछ एक्स्ट्रा भी दिया हुआ हो, क्योंकि ये पहले से बने आ रहा था सिलेबस, आप लोग हाल में कुछ दिन पहले जारी हुआ, तो अकॉर्डिंग टू सिलेबस आप लोग चलो, सिलेबस में जैसा दिया उसी के अनुसार पढ़ो तो ही आप अच्छा है, वरना फिर बेकार में एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ लोगे कोई दिक्कत नहीं है, पर एग्जाम में वो चीज़ आपका फायदा नहीं करेगा, ठीक है। हाँ, अगर आप लोग कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करो बिल्कुल पढ़ो, मैं नहीं कहूँगा पढ़ाई कभी बेकार नहीं जाती है। तो आप लोगों को मन है अगर पढ़ने का तो पढ़ सकते हो, नहीं तो अगर आप लोग स्मार्ट वे में पढ़ना चाहते हो, बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो आप लोग का जो सिलेबस में दिया हुआ है ना, सिलेबस में जो दिया हुआ है वो चीज़ आप लोग पढ़ो, समझ गए। बस इतना ही सारा चीज़ करना है आप लोग। फिजिक्स में भी, केमिस्ट्री में भी हो सकता है एक दो टॉपिक आप लोग का बहुत सारा कोई कोई कमेंट करते हैं माइनस हुआ है, तो क्या करना है, तो बस जो माइनस हुआ है उसको नहीं पढ़ना है, ठीक है। सिलेबस में जो चीज़ है उसी को पढ़ना है। ये बस देखिए क्वेश्चन बैंक है, ठीक है। इसका आप लोग क्वेश्चन बैंक का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कराया जाएगा, चिंता मत करो। तो बस तैयारी में जुड़ जाओ। हाँ, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसमें जरूर जुड़ जाना। कल हम लोग का पाँच बजे लाइव क्लास है, सभी लोग जुड़ना, हम लोग मस्त से लाइव क्लास करेंगे, उसमें महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चंस करेंगे जो आप लोग आप प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं, और जो आप लोग तैयारी कर रहे हो अभी, या फिर जो सीए फाउंडेशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसके लिए रामबाण साबित होगा, और जो बोर्ड एग्जाम की तैयारी मतलब दोनों के लिए, ठीक है। चलिए, और बाकी आप लोगों का क्योंकि अब ट्वेल्थ में अब जस्ट कुछ ही महीने से इस बचे हैं, ठीक है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में तो एग्जाम है, तीन महीने बचे हुए, लग जाइए अच्छे से, क्योंकि ये टेंथ नहीं है बाबू, ट्वेल्थ है, ठीक है। चलिए, love you all, thank you, love you, अभी इतना ही, फिर नेक्स्ट में जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।